नमस्कार मैं डॉक्टर श्रद्धा वसर्ष्ट आपका सबकी शिक्षा में बेहत स्वागत करती हूँ आज की विडियो के माध्यम से मैं आपको देने जा रही हूँ बहुत ही महतपूर जानकारी जो की संबंदित है केंद्र विद्याले दाखले प्रक्रिया में दिये जाने वाले आरक्षन से तो किस वर के बच्चों का कितनी सीटों पर होगा दाखला और जो ओबी से आरक्षन इस बार से लागू होने वाला है उसके तहट कितनी सीटों पर बच्चे ले पाएंगे इस सत्र में दाखला उसकी जानकारी मैं आज की विडियो के माध्यम से दूँगी इसलिए इस संदित लेटस्ट इंफोर्मेशन लाती रही हूं और मेरे आत्मविश्वास को बढ़ाने के लिए प्लीज इस विडियो को लाइक जरूर करिएगा तो यह खबर छपी है हिंदोस्तान लाइविंदोस्तान.com में और यह कहती है केंद्रिवा जवाहर नवोध्य विद्यालि केंद्र विद्याले संगठन के देश विदेश में संचालेद 1200 से अधिक विद्यालियों एवं लगभग 600 जवाहर नवोध्य विद्यालियों में इस सत्र से 27 प्रतीशत ओबिसी कोटा लागू होगा केंद्र सरकार ने इस संबंध में पिछले साल दिसंबर में निर्ने लि को प्रभावी करने को कहा है ओबी से अरक्षल सिर्फ पहली कक्षा में होने वाले प्रवेश पर लागू होगा इस बात को देखे में बहुत ध्यान से आप सुनिएगा ओबी से अरक्षल सिर्फ पहली कक्षा में होने वाले प्रवेश पर लागू होगा एक सेक्शन में 40 ब 5 प्रतीशत या 3 सीटों पर अनुसूचित जाती और 25 प्रतीशत या 10 सीटों पर गरीव एवं वंचित वर्ग के बच्चों को प्रवेश दिया जाएगा। से लेते हुए मानव संसाधन विकास मंत्राले ने OBC चात्र चात्राओं के लिए 27 फीसदी सीट आरक्षित करने का फैसला किया है। अब तक दोनों विद्यालेों में अनुसूचित जाती एवं अनुसूचित जन जाती सीटी वर्ग के चात्र चात्राओं को ही आरक्षिन मिलतला था। पर 2021 के सत्र से OBC वर्ग के बच्चों को भी आरक्षिन का लाब मिलेगा। जवाहर नवोद्य विद्याले में SCST के लिए आरक्षिन की विवस्था उस जिले की जन संख्या के अनुपात के बराबर होगी। केंद्र विद्याले संगठन वरनरसी रीजन के सहाय कायुक्त वी शिववाजी ने बताया कि M.H.R.D. के निर्देश पर तयार नई प्रवेशनीती के अधार पर 2021-21 सत्र में दाखिला होगा। तो यह थी जानकारी जो मैं आपको देना चाहाती थी उम्मीद करती हूँ जानकारी से आपको केंद्र विद्याले दाखिला प्रक्रिया जो इस साल से नए रूप में लागू होगी उसके बारे में जादा समझने को मिला होगा। मैं एक बार फिर से कहना चाहूँगे अगर आपने अभी तक सबके शिक्षा को सब्सक्राइब नहीं करा है तो आज ही कर लीजे हमारा सुब्सक्रिप्शन बिलकुल फ्री है आपको एक रूपया भी नहीं देना सब्सक्राइब करने के लिए और सुब्सक्रिप्शन के साथ एक बेल आइकन होगा गंटी का निशान होगा उसे भी जरूर प्रेस कर दीजेगा क्योंकि जैसे ही मैं यहां से कोई भी विडियो अप्लोड करूंगी उसकी जानकारी आपके मोबाइल पर पहुन जाएगी तो अब मुझे डॉक्टर श्रद्धावसिश को जाज़त दी इचे नमाशकार